What is a concrete noun? A concrete noun is a noun which can be touched, seen, heard, tasted and smelled is called concrete noun. ठोस संज्ञा क्या है, यानी ठोस संज्ञा किसे कहते हैं? ऐसी वस्तु जिसे हम छू सके, जिसे हम देख सके, जिसे हम सुन सके और जिसका हम स्वाद ले सके और जिसका हम गंध को पहचान सके, वैसे चीज़ को हम concrete noun कहते हैं। ओके, examples के बिना समझना थोड़ा मुश्किल ही हो जाता है, तो चलिए examples के साथ समझने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ examples है concrete noun के, जैसे table, chair, dog, cat, river, tree, phone, guitar, computer, air, song, food etcetera. जैसे कि टेबल, जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। ओके, चेयर जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। डॉग यानी एक कुत्ता जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं। कैट जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं जब वो म्याऊं करता है, जब कुत्ता भौंकता है तो हम उसको सुन भी सकते हैं। ओके, जैसे रिवर, उसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। ओके, ट्री यानी पेड़ जिसे हम छू भी सकते हैं, उसे हम देख भी सकते हैं। फ़ोन जो हमेशा हमारे हाथों में रहता है, जिसे हम देखते भी है, छूते भी है, ये भी एक concrete noun है। गिटार जिसे हम बजाते हैं, जो म्यूजिक निकलता है, ओके, वो जिसे हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, ये भी एक concrete noun है। उसी तरह से कंप्यूटर जिसे हम चलाते हैं, मतलब छू सकते हैं, देख भी सकते हैं, ओके, उसमें अगर कुछ म्यूजिक आता है वो भी सुन सकते हैं, तो ये भी एक concrete noun है। एयर यानी हवा, जिसे हम देख नहीं सकते लेकिन हम उसको महसूस कर सकते हैं, उसको फील कर सकते हैं, इसलिए एयर यानी हवा भी एक concrete noun कहलाता है। सॉन्ग यानी गाना, जिसे हम देख नहीं सकते हैं लेकिन हम उसको सुन सकते हैं अपने का, लेकिन हम उसको अपने कानों से सुन सकते हैं। ओके, और जो कुछ हम सुन सकते हैं वो भी एक concrete noun कहलाता है, इसलिए जो सॉन्ग होता है वो भी एक concrete noun होता है। लास्ट एग्जांपल है फूड, जिसे हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं और उसे खा भी सकते हैं और उसे हम स्मेल भी कर सकते हैं। ओके, इसलिए ये फूड भी एक concrete noun कहलाता है। होप आपको थोड़ा बहुत concrete noun के बारे में समझ में आ गया होगा कि concrete noun किसे कहते हैं और इसका examples क्या-क्या हो सकते हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please don't forget to subscribe my channel. Thank you very much, have a wonderful day.